हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो पिछली क्लास में हमने देखा था कि HTML के अंदर जो टेबल है हमारी, उसके कॉलम की विड्थ हम कैसे एडजस्ट करते हैं, चेंज करते हैं, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग। तो आज का टॉपिक क्या है हमारा? आज का टॉपिक है कि जो HTML है उसके अंदर एक टेबल नाम की चीज़ होती है और उस टेबल नाम की चीज़ के अंदर एक रो होती है और उस रो के लिए हमारी जो हाइट होगी उसको हमें चेंज करना सीखना है। ठीक है, ठीक है। तो इसके लिए हमें देखना होगा एक एग्जाम्पल। तो पहली बात करते हैं कि जो हाइट होती है उसको स्पेसिफिक रो की उसको चेंज करने के लिए हमें जो एट्रीब्यूट यूज़ करना होता है वो करना होता है स्टाइल एट्रीब्यूट, ठीक है, टेबल की रो के ऊपर। अब वहाँ पर टेबल की कॉलम के ऊपर कर रहे थे तो हम वहाँ पर किसको यूज़ कर रहे थे, टी एच को और टी डी को यूज़ कर रहे थे। लेकिन अब हमें हाइट एडजस्ट किसकी करनी है, हमें टेबल की रो की हाइट करनी है। तो जिस टैग के अंदर हम इस एट्रीब्यूट को यूज़ करेंगे, स्टाइल एट्रीब्यूट को, वो कहाँ पे यूज़ करेंगे हम, टेबल की रो के अंदर। भैया वहाँ पे हमने टेबल की रो को छेड़ा था क्या? नहीं छेड़ा था ना। टेबल की रो के अंदर हमने कुछ भी नहीं किया था। हमने क्या करा था, हमने जो टी एच था हमारा उसके अंदर हमने क्या दी थी, स्टाइल दी थी, और जो टी डी था उसके अंदर स्टाइल दी थी, ठीक है। तो अगर हम टी डी के अंदर दे दें या टी एच के अंदर दे दें तो बात सेम हो जाती है हमारी। तो इससे क्या होता है कि जो कॉलम की विड्थ होती है वो हमारी चेंज, कॉलम की विड्थ जो है हमारी वो हमारी चेंज हो जाएगी। तो इसी तरीके से जब हम टेबल की रो के अंदर, टेबल की रो के अंदर क्या करेंगे, स्टाइल का एट्रीब्यूट यूज करेंगे और उसकी हाइट हमने क्या कर दी है, 200 पिक्सल। तो अब इसका जो रिजल्ट आएगा वो कुछ ऐसा आएगा। देखो यहाँ पे टेबल हेडर है फर्स्ट नेम, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर जो टेबल हेडर यूज किया है हमने वो है हमारा फर्स्ट नेम। तो अब मेरे को ये बताओ कि जो मैंने टेबल रो यूज की होगी वो टेबल रो कौन सी यूज की है, टेबल रो जो सबसे पहले लिखी थी वो वाली या टेबल रो जो सेकंड टाइम पे लिखूंगा मैं वो वाली। देखो मानो कि ये मैंने टी आर टैग यूज करा, उसके बाद मैंने यहाँ पे लिख दिया फर्स्ट नेम।
किसके अंदर है? टी एच के अंदर। फिर यहाँ पर टी एच के अंदर दोबारा से मैंने लिखा लास्ट नेम और उसके बाद मैंने ये टेबल हमारी बंद कर दी। फिर मैंने एक दोबारा से टेबल ओपन करी, ठीक है, और उसके अंदर मैंने दे दिया टी डी। क्या दिया है? टी डी। और इस टी डी को मैंने क्या कह दिया, इसके अंदर मेरा डेटा क्या होना चाहिए? नितिन। और इस टी डी के अंदर टी डी है यहाँ, इसके अंदर क्या होना चाहिए? सर। तो अब मेरे को एक बात बताओ कि ऐसी कौन सी रो है जिसके अंदर मैंने कौन सी रो के अंदर अब ये जो स्टाइल है ये यूज की है? सोचो, जल्दी से सोचो। तो जवाब आया कि सर इस वाली के अंदर तो आपने यूज नहीं है, अगर इसके अंदर करते हाइट थी तो इसकी बढ़नी चाहिए थी, लेकिन आपने यूज करा है इसके अंदर, इस वाली टेबल के अंदर। ये हैंग हो गया है, हैंग हो गया है guys, wait for a minute. हाँ ठीक है, तो जो टेबल रो हमने सेकंड यूज करी है, ठीक है, उसके अंदर हमने इस स्टाइल एट्रीब्यूट को यूज किया, जिसकी वजह से ये हाइट जो है हमारी कितनी हो गई है 200, और इसकी हाइट हमने चेंज नहीं की। तो यहाँ पर मैंने स्टाइल किसके अंदर मेंशन करा है, ये मेंशन किया है मैंने इस टी आर के अंदर, और ये टी आर कौन सी है, ये टी आर है ये वाली, ठीक है, क्लियर है। अब टेबल रो के अंदर करने का मेरा रीजन क्या था ये सुनो। अगर मैं टेबल रो को चेंज करता हूँ, ठीक है, अगर मैं टेबल रो को चेंज करता हूँ तो इसका मतलब है कि ये रो का पार्ट ये भी है और ये भी है, ये क्योंकि ये पूरी की पूरी यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ तक और यहाँ तक, ये पूरी की पूरी हमारी रो है, ठीक है। तो इसलिए जब हम टेबल रो के अंदर हाइट को करेंगे तो जिस भी टेबल रो के अंदर करेंगे उसकी हाइट हमारी चेंज हो जाएगी। अगर इस कॉलम के अंदर कोई इतना बड़ा नाम हो, के अंदर 60 से 70 80 वर्ड्स आ रहे हो, तो मुझे उस टेबल की कॉलम जो है उसको बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। या मेरे को इस टेबल की हाइट बढ़ानी थी तो मैंने इस टेबल की हाइट बढ़ा ली, किसके थ्रू, टेबल रो के अंदर स्टाइल एट्रीब्यूट को यूज करके।
क्लियर है? कोई दिक्कत, परेशानी? तो आपसे question क्या पूछा जाता है? आपसे question यही पूछा जाता है कि ना जो टी आर टैग है इसके अंदर स्टाइल हमने किसके अंदर यूज की होगी, ठीक है, स्टाइल हमने किस रो के अंदर यूज की होगी। तो आपको पता है कि पहली तो हमारी टी एच वाली है, ध्यान दो टी एच है ना, और ये दूसरी वाली हमारी जो है वो टी डी वाली है। तो इसके अंदर हमें ये कंफर्म हो गया कि अब जो भी डेटा हमारा नीचे आता है वो हमारा टी डी से आता है, और जो डेटा सबसे ऊपर टॉप में दिखाई देता है, जो हमारा रेफरेंस पॉइंट बनता है कि ये किसके लिए है, उसको हम क्या करते हैं, टी एच से शो करते हैं। अब बात करते हैं टेबल हेडर्स की। हॉरिजॉन्टल टेबल हेडर्स और वर्टिकल टेबल हेडर्स दो तरीके के होते हैं। हॉरिजॉन्टल टेबल हेडर्स, अब हेडर तो आप पढ़ते आ रहे हो, ये हमारा टेबल का एक पॉइंट है। अब इसके अंदर मैं कहूँ कि मुझे एक नेम देना है, ठीक है, और उसके बाद मुझे इसका एड्रेस भी देना है, और उसके बाद मुझे उसकी एज भी देनी है। अब एक बात बताओ कि अब तक जितना भी हम टेबल के अंदर देखते आए हैं, हमने क्या पढ़ा है कि जितना भी हेडर जो होता है, ये हमारा बोल्ड है ना, देखो यहाँ पर ये जितने हेडर हैं ये हमारे कैसे हैं, हॉरिजॉन्टली हैं, ये ये कैसे हैं हमारे हॉरिजॉन्टल, यानी कि हमारी जो पहली रो यूज होती है उसके अंदर हम क्या करते हैं, हेडर को मेंशन कर रहे हैं यहाँ पर। इतनी बात क्लियर है। लेकिन अगर मैं क्या करता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि मेरी जो फर्स्ट कॉलम है, फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम, सेकंड रो का फर्स्ट कॉलम, ये मेरे हेडर बन जाए, यानी कि अब मैं अपने नेम को, एज को और एड्रेस को ऐसे ना दिखाकर, ठीक है, मैं दिखाना चाहता हूँ नेम को अपने को ऐसे, एज को ऐसे और एड्रेस को कुछ इस तरीके से। तो अब ये हमारे टेबल हेडर बनेंगे। ये क्या बनेंगे, टेबल हेडर। जी अब तक हम हैं कि हमने टेबल हेडर किनको बनाया था, इनको बनाया था। क्लियर है। अब ये वाले जो टेबल हेडर होते हैं, ये वाले, ये, ठीक है, इनको हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, हॉरिजॉन्टल हेडर्स इन टेबल, ठीक है, जो बाय डिफ़ॉल्ट हम यूज़ करते हैं, ठीक है, आदत हो जाती है हमें यूज़ करने की। तो अब इस हॉरिजॉन्टल हेडर की बात करी तो हमने देखा कि तीनों के तीनों ये लेटे हुए हैं। तो लेटा हुआ होता है उसको हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल, और जो खड़ा होता है, ठीक है, खड़ा होता है जिसके पास एक हाइट होती है उसको हम क्या कहते हैं, वर्टिकल। तो हमारे पास टेबल हेडर किस टाइप, कितने टाइप के हो सकते हैं, हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है और वर्टिकल भी होता है। तो अब यूज करना है हमें फर्स्ट कॉलम, ठीक है, वर्टिकल की बात करेंगे अब। अब first column as a table header defines the first cell in each row, ठीक है, हर रो के अंदर कैसे, देखो अब ये फर्स्ट नेम हमारा फर्स्ट रो का, ठीक है, फर्स्ट कॉलम है, सेकंड रो का फर्स्ट कॉलम हमारा लास्ट नेम है। तो ये हमारी वर्टिकल टेबल हेडर हो गई। अब इसको कैसे करते हैं ये देख लो, हम गए स्टाइल के बारे में पता है, टेबल टी ये तो हमारा डिजाइन हो गई, ठीक है। अब बॉडी के अंदर चले हमने, ये भी काम की बात नहीं है। अब बात करी टेबल की, टेबल के अंदर हमने विड्थ कर दी 50%, यानी कि हमने उसकी साइज, टेबल की साइज रखी है छोटी। अब उसके बाद हमने टेबल के अंदर एक रो क्रिएट करी है, उस रो के अंदर हमने पहला हेडर दिया टी एच से। अगर मैं यहाँ पर इस टी डी के जगह, ठीक है, टी एच ही यूज करता तो ये मेरा फर्स्ट नेम ये हो जाता और लास्ट नेम ये हो जाता। लेकिन मैंने क्या किया कि पहली रो के अंदर क्या किया मैंने कि पहला कॉलम हेडर दिखाया है और दूसरे के अंदर मैंने डेटा डाल दिया है, ठीक है, और उसके बाद मैंने इस टेबल रो को बंद कर दिया। सेकंड टेबल रो ओपन करी है मैंने और उसके अंदर जो पहला कॉलम होगा उस पहले कॉलम को मैंने टेबल हेडर दिखाया है और जो सेकंड कॉलम है उसके अंदर मैंने अपना डेटा डाल दिया और इसके बाद टेबल को क्लोज कर दिया। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, अपनी जो टेबल हेडर है उसको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दिखा सकते हैं, ठीक है। अब वो हमारी चॉइस है कि हम किस तरीके से अपने डेटा को डालना चाहते हैं। तो एक question आपके सामने ये आया कि अगर question पूछा गया तो ये पूछ सकते हैं कि जो टेबल रो है उसके अंदर अगर हमें वर्टिकल हेडर डालना है तो हम किस तरीके से डालेंगे। अब आपके सामने दो तरीके की कोडिंग दे दी जाएगी। पहली तो दी जाएगी कि टी एच फर्स्ट नेम, ठीक है, ये एज इट इज रहेगी। सेकंड में आपको दे देगा कि यहाँ पर टी एच और इसके बाद लास्ट नेम और इसको यहाँ पे क्लोज कर दिया हमने। फिर उसके बाद यहाँ पर ये टी एच ना रहकर यहाँ पर आ जाएगा टी डी जिल, ठीक है, मैंने ले लिया नाम, और इसके बाद यहाँ पर इसको बंद कर देंगे। अब आपसे पूछेंगे वर्टिकल हेडर के लिए कौन सा कोड अप्रोप्रिएट है, तो आपका आंसर अगर ये हुआ तो आपके नंबर गए कट, लेकिन अगर आपका आंसर ये वाला हुआ तो आपको एक मार्क मिल जाएगा। क्लियर है? इतनी बात क्लियर है? कोई डाउट? अब बात करते हैं अलाइन करने की, किसको? हेडर्स को। हेडर को अलाइन कैसे करते हैं? देखो, सबसे पहले टेबल की बात करी थी तो उसके अंदर हमने हेडर के बारे में पढ़ा था कि जो हेडर होता है हमारा वो कैसा होता है हमारा, उसके अंदर वो जो टेक्स्ट होगा वो सेंटर्ड होगा, ठीक है, यानी कि बीच में मिलेगा। टेबल की जो डाटा सेल है हमारी उसके बीच में दिखेगा, और कैसा दिखाई देगा? बोल्ड दिखाई देगा। बोल्ड दिखाई देता है डार्क कलर में। अब बात करते हैं, वही चीज यहाँ पर लिखी हुई है कि by default table headers are bold and centred, table headers are bold and centred. लेकिन अगर हम उनको लेफ्ट अलाइन करना चाहें टेबल हेडर्स को, तो उसके लिए हमें CSS की टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी यूज करनी पड़ती है। CSS की टेक्स्ट अलाइन प्रॉपर्टी यूज करनी पड़ती है। जैसे कि टेबल हेडर जो है उसके लिए हमने क्या करा, टेबल हेडर लिखा, करली ब्रेसेस ओपन करे, टेक्स्ट अलाइन हमने कर दिया लेफ्ट। अब बात क्या आई कि यहाँ पर टी एच के बाद करली ब्रेसेस क्यों करी, क्योंकि यहाँ पर इनके बीच में मल्टीपल वैल्यूज हम दे सकते हैं, इनको हम करली ब्रेसेस के अंदर रखते हैं। ये एक हमारा क्या हो गया, एक ब्लॉक हो गया, ठीक है, ये हमारा एक ब्लॉक ऑफ कोड हो गया है। किसका? पर्टिकुलर एक फंक्शन का। ये टी एच हमारा एक अब यहाँ पर फंक्शन की तरह काम कर रहा है, यहाँ पे CSS यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक अगर माने हम तो यहाँ पर एक ये फंक्शन की तरह है, और उस फंक्शन के अंदर हम क्या क्या करना चाहते हैं वो हमारे ब्रेसेस के अंदर आ गया है। अब बात करेंगे कि स्टाइल करी हमने टेबल को, टी एच टी डी को कोलैप्स कर दिया बॉर्डर, टी एच को हमने टेक्स्ट अलाइन करा, ठीक है। जैसे ही टेक्स्ट अलाइन इसका हमने लेफ्ट करा, हमारा जो फर्स्ट नेम था वो जो यहाँ पर अभी थोड़ी देर पहले देखिए आप, ठीक है, यहाँ सेंटर में दिखाई दे रहा था ना, ये सेंटर में ना दिखाई, अब कहाँ पर एक चीज और यहाँ पर ये हमारा टेक्स्ट है, ठीक है, टेबल हेडर का, वो सेंटर में है, जबकि जो टेबल डेटा का टेक्स्ट है इसके अंदर डेटा है जी और स्मिथ, ये हमारा कहाँ पर है, लेफ्ट में है, लेफ्ट लाइन ऑलरेडी है ये।
इतनी बात क्लियर है? तो जैसे ही हमने टेक्स्ट अलाइन करा इसको, टेक्स्ट को लेफ्ट में, तो ये हमारा जो हेडर है लेफ्ट से स्टार्ट हो गए। क्लियर? अब सबसे इंपॉर्टेंट टेबल के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, कॉल स्पैन क्या होता है और रो स्पैन क्या होता है। question पक्का आता ही आता है भाई, question आता ही आता है। तो कॉल स्पैन और रो स्पैन के ऊपर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। एक इसके अंदर आएगा सेल स्पेसिंग, सेल पैडिंग, उसके ऊपर भी हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। अब बात करते हैं कॉल स्पैन की और रो स्पैन की। तो HTML tables can have cells that spans over multiple rows और कॉलम, ठीक है, जो मल्टीपल रोज के ऊपर कब्जा कर सकते हैं और जो मल्टीपल रोज के ऊपर भी कब्जा कर सकते हैं। स्पेंस का मतलब यानी कि उसको कवर कर लेते हैं। अब मानो नीचे आपके सामने ये तीन टेबल है और इन तीन के अंदर आपको अलग-अलग पैटर्न्स दिखाए हैं। तो पहली टेबल जिसके अंदर आप देखोगे कि नीचे के जो कॉलम्स हैं, देखो यहाँ पर एक, ये दो और ये तीन, जबकि यहाँ पर एक ही है और ये हमारा दो है। तो रो वन के अंदर हमारे पास दो कॉलम है, यानी कि रो वन के अंदर हमने दो कॉलम्स को क्या कर दिया है, मर्ज कर दिया है यहाँ पर, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे हमने क्या किया कि यहाँ पर एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, एक कॉलम, दो कॉलम, एक, दो, एक, दो, तीन। तो यहाँ पर हमने क्या करा है, इनको मर्ज कर दिया है। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमने तीनों कॉलम्स को क्या कर दिया है, मर्ज कर दिया है। यहाँ पे हमने दो कॉलम्स को मर्ज करा है, दो अलग अलग रो की। तो उनको किस तरीके से करते हैं ये अब हमें सीखना है। HTML टेबल के अंदर सबसे पहले बात करेंगे कॉल स्पैन की। To make a cell span over multiple columns तो हमें यूज करना पड़ता है एक कॉल स्पैन एट्रीब्यूट। क्या करना पड़ता है, कॉल स्पैन एट्रीब्यूट। कॉल का मतलब हो गया कॉलम स्पैन, ठीक है, कॉलम को स्पैन करना है। तो the value of col span attribute represents number of rows to span, ठीक है, कि कितनी रोज को हमें स्पैन करना है, यानी कितनी रोज को हमें मर्ज करना है। इतनी बात क्लियर है। अब देखते हैं हमारा कोड। अब इस कोड के अंदर सबसे पहले शुरू हो गया, स्टाइल भी दे दी, बॉर्डर को भी कर दिया, स्टाइल तक किस्सा खत्म, हेड भी बंद हो गया, बॉडी भी बंद हो गई। आगे चले, स्पैनिंग की बात हो गई, कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं, टेबल के अंदर स्टाइल कर दी, विड्थ हंड्रेड परसेंट दे दी, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। फिर आए टेबल रो के अंदर, टेबल रो के अंदर टेबल हेडर, ठीक है, टेबल हेडर दिया जिसके अंदर हमने कॉल स्पैन टू कर दिया, यानी कि हमें ये दो थे, इनको मर्ज करके कैसा दिखाना है, ऐसा दिखाना है। दो कर दिया है, नेम लिख दिया, आगे टी एच लिखा, हेडर के अंदर एज लिख दी, टी आर रो को बंद कर दिया। तो इसका रिजल्ट क्या आया, ये वाला भी और ये, ये दोनों मर्ज हो गए। कहाँ पर, इसके अंदर दिखाई दे रहे हैं, इसके अंदर आपको एक ही दिखाई दे रहा है। तो यानी कि पहली टेबल रो के अंदर हमने क्या किया, हमने यूज करा किसको, कौन से एट्रीब्यूट को, कॉल स्पैन को, और हमने उसको वैल्यू दे दी कितनी, दो। क्या दी है वैल्यू, दी दो। लेकिन ये टी आर के अंदर टी एच सॉरी, तो इसके अंदर हमने वैल्यू दे दी दो पहली टी आर के अंदर। अगर मैं यहाँ पर तीन वैल्यू देता तो ये वाली स्ट्राइक भी खत्म हो जाती, ये कंप्लीट ही नेम दिखाई देता हमें। इतनी बात क्लियर। तो दो कॉलम्स को हमने स्पैन कर दिया है। ऐसे ही HTML के अंदर जब रो स्पैन की बात करेंगे, जब रो स्पैन की बात करेंगे तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, मल्टीपल रोज को इकट्ठा कर देते हैं। तो ये होता है हमारा रो स्पैन एट्रीब्यूट के जरिए। The value of row span attribute represents the number of rows to span. कितनी रोज को हमें स्पैन करना है। यहां तक की बात सबको पता है। आगे गए, टेबल रो आई, टेबल रो के अंदर नेम और डेटा, यानी कि अब यहाँ पर जो हमारी डेटा है वो कैसा हम डाल रहे हैं, वर्टिकल डाल रहे हैं, ठीक है। यहाँ टी एच भी होगा, टी डी भी। टी आर टैग को क्लोज कर दिया, कोई परेशानी नहीं हुई हमें, ठीक है, कोई परेशानी है नहीं हुई ना। आगे चले, टी आर टैग, उसके अंदर टी एच यूज करा, रो स्पैन कर दिया हमने टू। जैसे ही हमने रो स्पैन टी एच के अंदर करा तो ये देखो यहाँ पर और यहाँ पर डिफरेंस दिखाई दे रहा है, दो रोज को मर्ज कर दिया गया है। कहाँ पर, पहले पॉइंट के अंदर फोन नंबर के लिए। क्लियर है। आगे हमने डेटा डाल दिया इसके लिए टीडी में और इसके लिए टीडी में, और इस टेबल रो को हमने क्लोज कर दिया। तो इस तरीके से हम टेबल स्पैन को और टेबल सॉरी कॉल स्पैन को और रो स्पैन को यूज करते हैं। तो अब तक किसी भी बच्चे को डाउट है तो वो पूछ सकता है।
अब बात करेंगे HTML की, टेबल पैडिंग की और स्पेसिंग की। टेबल पैडिंग क्या होती है और स्पेसिंग क्या होती है। तो इसको एडजस्ट करने के लिए जो बीच में जो सेल्स होते हैं हमारे, उनके बीच का गैप को क्या कहते हैं हम, स्पेस कहते हैं। जो सेल्स होते हैं इनके बीच के गैप को हमने स्पेसिंग कह दी। यहाँ पे पैडिंग का मतलब क्या हो गया कि जो हमारा टेक्स्ट लिखा है उसके बीच में हमारा कितना डिफरेंस है। तो पैडिंग का डिफरेंस ये रहा, स्पेसिंग का ये रहा। अब सेल पैडिंग की बात करें तो सेल पैडिंग आखिर होती क्या है कि सेल पैडिंग के अंदर हमारे पास स्पेस होता है जो कि किसके बीच में, सेल्स की एजेस के बीच में। यहाँ पर देखो ये स्पेस दिखाई दे रहा है, ये दिखाई दे रहा है, ये दिखाई दे रहा है, ये दिखाई दे रहा है। इस चीज़ को हमने कह दिया सेल स्पेसिंग, सेल पैडिंग। जब स्पेसिंग की बात करी तो ये ये स्पेस, ये स्पेस और ये स्पेस की बात करी। तो जब भी हम सेल्स के अंदर के स्पेस की बात करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, सेल पैडिंग। लेकिन जब हम टेबल के बॉर्डर और टेबल के सेल के बीच के स्पेस की बात करेंगे तो उस चीज़ को हम क्या कहेंगे, सेल स्पेसिंग। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में इस टॉपिक को कंप्लीट कर देंगे। तब तक के लिए ध्यान से पढ़ो, मन लगा के पढ़ो। कंटेंट ऐसा मिलेगा कि कुछ छूटेगा नहीं, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। सारा कंटेंट एक नंबर का है और वो आप बताओगे मुझे कि क्या आपको कंटेंट वाकई पसंद आ रहा है या इसके अंदर कुछ और भी मेहनत करने की ज़रूरत है। क्योंकि जो हमारी ग्रेजुएशन होती है उसके अंदर HTML का इतना ही कंटेंट बच्चों को पढ़ाया जाता है और जो एग्ज़ाम होता है वो भी ग्रेजुएशन लेवल के अकॉर्डिंग ही होगा। तो मुझे लगता नहीं है कि मैं अब तक तो कुछ छोड़ता आया हूँ और बाकी अगर कुछ रह गया हो तो उसके लिए आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। तब तक के लिए take care, bye, good night.